हलो फ्रेंट्स मेरे पाम रिडिंग चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आए अज 31 वर्ष की महिला के पाम का अनसस करेंगे इनके सवालों का जवाब करेंगे तो सर पर हम इनके प्रशनों को शोड़ेंगे फिर एक करके उस प्रशनों का उत्तर करेंगे उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो किल्पैकर के चैनल को सस्क्राइब कर ले बेल अकन को प्रेस कर दे ताकि लेटस नोटिफिकेशन आपको मिल जाए चलिए शुरू करते हैं इनका सवाल इस प्रकार है इनोंने काफी तकलीफ द सवाल है कि आगे का जीवन कैसा रहेगा आगे का जीवन में स्मूथने से रहेगी और एक मूल सवाल है कि पती कैसा मिलेगा घड़ेलू स्थिती कैसी रहेगी केरिंग होगा की नहीं और मेरा ख्याल रखेगा की नहीं तो निश्चिंतर हैं आपके साड़र विश्वर आपक हमें डिले करवाती है decision making के problem में problem करती है decision making के problem में दिक्कत आती है उसके बाद देखो तो आपकी एक line जो इनकी mind रेखा कि वो ब्रेशपती पर चली गई तो ये अवस्था अगर आपकी ब्रेशपती एकदम damage हो और ये line चली जाए ना तो फिर ये अच्छी अवस्था नहीं होती है विवासंबनी मामले में सदै परिशानी पचीस से लेके 33 वर्षों के जिंदगी ऐसे वेक्तियों का बहुत ही खराब बीचता है बहुत जादा उसके बाद देखो तो मैं एक चीज़ आपको बता हूँ एक चीज़ और इनके अदिली पे हुआ है यही माइंड रेखा यहां चली और यह हर्ट लाइन के साथ अटेजड हो गए यह भी इनकी हर्ट लाइन के बाहन से लेकिन हर्ट लाइन इनकी नीचे के तरफ आगए इसका भी मैं आपको मतलब समझाता हूँ पहले तो आप यह देख लो कि यह जो ओबर लैप बाले स्थिती है ना और यह वाली हर्ट लाइन तो यह अन्बैलंस्ड की अवस्था है यह प्रॉपर बैलंस्ड नहीं है तो इस केस में क्या होगा ना इनसान दिमाग से जादा दिल से सोचेगा और दिल से कितना परफेक्ट सोच पाएगा वो भी चीज़े में देख रहा हूँ क्योंकि हर्ट लाइन के एकदम अन्बैलंस अवस्था में एकदम यह बैलंस्ड रह नहीं है तो दिल से भी जादा नहीं सोच पाएगा मैनूपरेट करना बहुत इजी होता है अगर आपकी हर्ट लाइन के स्थिति नीचे आ जाए आपके बुद्ध पे ओबर लैप कर जाए आपके बुद्ध माउंट पे चली जाए जो की कही ना कहीं विवाह रेखा का भी एक जहां पर बनता है विवाह रेखा वहां से को इकदम बहुत हार्ड लाइन मैं आपको दिखाता हूँ страш लाइन ऐसके बाद एक शादी के योग हलकसा एक लाइन और ने देखा लो दो लाइनै तो ये शादी के योग थे ये तीन चीज़े होती इसमें क्या होती ही ना पहला लगन भार तूड गया या पहले किसी के साथ relation हुआ वो नहीं चला, दूसरे एक line और तक्रीवन आपके 32 में, 33 में बन रही है, और तीसरी वाले जो इस्थिती है न, एकदम overlap कर रहे ये line इस age में आपको समलने की जुरूत है, आपके 44 में साल के इस समय हो सकता है कि आपको कोई न, कोई विशेश प्रकार की समाजी का भेलना हो, यूकि एकदम, एकदम बहुत strength वाली line है, इस समय हो सकता है कि आपके जीवन में कोई इंसान आए, उस age में जो की आपको परिशान कर सकता है, याद रखना ये एकदम point वाला वाद में आपको बता रहा हो, एक line तो आपने यहां से देख लिया, यह वाली बने, एक यहां से भी हलकी हलकी मुझे दिखी थी, तो जब ये तीन अवस्था बने, दो line आपने देख लिया, और एक line all यहां पर से यह वाली जो line है न, यह आप इस age को याद रख ले न, 42 से लेके बहुत धूमिल धूमिल अवस्था में ती आपने नहीं किया हो, एक आपकी 32 में, 34 में में आ रही है, वहां पर से भी होने के chances बन रहे हैं, और क्या है न, शुक्र में प्रबलता अच्छी है, ब्रश्पति डेले करवाएगा, कित्ता करवाएगा, वही बात है न, कित्ता कर प्रबलता है, और यहां से भी देखो, यहां से भी एक लाइन बन किस पे टैस्ट हो गई है, तो आपको जुरूत है कि आप माइंड को थोड़े स्ट्रॉंग करके सोचें नहीं, तो आप दिल से सोचोगे और उसके अडिग रहोगी, आप दिमाग से डिसेजन ले ही नहीं पाऊगी, यह बहुत बड़ी प्रप्लम है, ठीक है, उस चीज़ पर आपके एर करें, अब दूसरी चीज़ें में बताओं, इंका दूसरा कोश्चन, कि विवाह कब तक होगा, तो मैंने एक योग बताए आपको 32 में, 34 में में, क्योंकि आपके शुक्र भी बहुत जादा है, और शुक्र इतना स्ट्रॉंग लेने के बाद हर एक किसम का लगजरी का सुख मिलता है, मध्यम पड़िवार में जर्म लेने के बाद भी ऐसे लोग अच्छे खासे सुख को बिताते हैं, और जीवन बनी लोग का इसमें करता है, यह तो तैवाली बात है, और शुक्र की प्रधानता कही ना कहीं आपके भिवास संबन्दी मामले में आपको फाइदा दिलवाएगी, शुक्र और श्यादर्मा दोनों में प्रधानता, इसलिए मैंने दोनों बात कही, कि जो भी आपका हस्बेंड होगा, पहले तो वो आपके भाग्य से लखी, मतलब तरक्की इसका सबसे बड़ा मैं इंडिकेशन बताओ, तो यह वाली देखो, तो आपकी फेट लाइन किती जबरदस चल रही है, यहां से थोड़ी सी परिशानती तक्रीवां थाईस में के बाद आपकी फेट लाइन ने अच्छा खासा पतला रूप लिया, और आगे भी एक्स्टे जीवन रेका में तक्रीवन 35-36 में से बनने वाली कंटीन्यू बेसिस पर प्रॉग्रिस लाइन है, यह भी आपको उन्नती कारक शुरोत है, उससे पहले की लाइफ टेंसन थी, 28-27 में सब मैं बताओंगा निश्यंतर है, वो मैं जब आओंगा तो बताओंगा इस पर, तो य यह दो अवस्ता जो थी ना, उसके बाद प्रॉपर मनिट रेंगल, आप अगर देखो तो एक शूरी लाइन डवलप करती भी नज़र आ रही है, दूसरी देखो तो एक मनिट रेंगल के अवस्ता बनती भी नज़र आ रही है, अभी स्ट्रेंथ वाली नहीं है, तो इसके लाइफ में पैसे भी आएंगे मनी ट्रेंगल में आपके डाइफ में पैसे री परसेंट जरूर करती है और उसके बाद देखो तरह का कोशन था कि हस्बेंड कैसा मिलेगा केरिंग होगा की नी देखो शुकर की परधानता अच्छी है साथ साथ जब इनसान लाइफ में करस्ट सहता है तो उसकी मैचुर्टी लवल अलगी लवल पर चला जाता है तो कहीं न कहीं करस्ट की अवस्था तो मैंने देखी लेकिन फिसका इसका देवας में परधानता की अच्छी इंसान होंगे वो आपके लिए dedicated होता है, caring होता है अब देखो रूप रंग का तो कहीं कोई लिखा हुआ नहीं है उसका विशे में चरचा नहीं करूँगा इतना जुरूर बता सकता हूँ कि आपके लिए caring होगा अच्छा होगा और आप उसके लिए लखी होगी यह तैवाली बात है उसके बाद का इनका सवाल था आगे का जीवन तो देखो मूलता 35 के बाद तो अच्छी खासी स्थेती देख रही है उसके पहले जीवन रेखा भी स्मूथ है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है हाँ एक राहू लाइन का तक्रीवन अगर मैं देखो तो एक 25 में साल में कट था एक राहू लाइन का जो कि इनको तक्रीव दिया होगा फिर इनकी माइन रेखा में भी कुछ ब्रांचेस निकला तो यह आपकी माइन को बलपरदान कर रही है लेकिन मुलता 34 में 35 में से आपकी जीवन में बहुत बड़ा प्रोग्रेस है यह देखो यह तक्रीवन आपकी प्रोग्रेस आ रही है 40 में वर्ष की आयू में बहुत ही बहतरीन और आगे भी दो continue basis पर मतब टेंशन की बात नहीं है जो कष्ट साव उसने आप जो भी कष्ट आपके जीवन में था ना उसको आपने जहल लिया 35 में से आपकी अच्छी खासी प्रगती मुझे आपके एकली पर दिखरी है और वहां से आपकी भागी रेखा भी पतली अवस्था में जानी है तो ये आपको फाइदा देते वे जरूर नजर आएंगी तो ये था इनका सवाल अब इनका चलते हैं इनके जैनल असेस के तरफ सबसे पहले देखो तो इनका स्क्वाईर स्पाम आ रहा है और गरहों में अच्छी खासी स्ट्रेंथ है साथ साथ भागी रेखा जीवन रेखा में साथ है तो ऐसे लोग का स्टार्टिंग फेस्टोरा तकलीफ दे रहता है लेकिन आगे चलके ये लोग जरूर तरक्की को पाते हैं घरों में राजियोग कारक अवस्था आ रही है कोमल पर्तीत होता हुआ पाप दिख रहा है में और जब कोमल पर्तीत हो गद्यदारों तो ये राजियोग कारक अवस्था रहती ऐसे लोग को जरूर में पैसे की दिक्कत नहीं होती है दूसरी चीज मैं दिखाओ अब मैं चलता हूँ उनके थंब के तरफ तो इनका थंब अगर आप फील करो ना तो बहुत ही स्ट्रॉंग थंब बहुत बोल्ड प्रस्नालिटी शम्मान की रक्षा कर पाएंगे डिजायर्स की बहुत खूब लाइने डिजायर्स के पोर्शन भी बहुत ही लंबा उसके बाद इक्षा सकती बहुत प्रवल अवस्था मैं थोड़ी थोड़ी लाइने बन रही थोड़ी परशन नेचर को इंडिकेट कर रही है तो इसा हिम्मत हार सकती है बट आप कोशिश करो तो मंगल आपकी बहुत प्रदान है सब चीज से आप निकल जाओगी थंबक की आपकी बोल्डनेस बता रही है इंसान चाहे तो इंसान कुछ भी कर सकता है उसका देखवा डिसिजन मेकिंग में तो 200% प्रवलम 200% ये क्या प्रवलम इंडिकेट कर रही है कि आप अच्छे डिसिजन मेकर नहीं हो ये बहुत बड़ा बैबात बता रहा तो डिसिजन कभी बिलो तो सोच समझ के लो दिल से कभी मतलो चीज़ों को समझे इसका मैं आपको पाई दूंगा दूसरी चीज़ बताओ तो जुपेटर की पोर्शन भी थोड़ी लंबी है इगो हर्ट वाली प्राबलम आएगी और इगो हर्ट में ये लोग डिसिजन कलत ले रहते हैं कभी-कभी ठीक है क्योंकि जुपेटर में प्रधानता नहीं अच्छी तो वो वाली दिक्कत है तो आप उसको समलो शुड़ी में भी अच्छी खासी प्रधानता है लगबग लगबग दोनों की बराबरी हाइट है तो शुड़ी तो हिम्मत ही तो रहेंगी लेकिन अपनी भाबनाओं को कभी किसी कशास शेर नहीं करेंगी मन में घुटके रखेंगी उस भाबनाओं को दीले होना शादी में यह सब कॉमन सिंटम्स था इसका उसके बाद देखो तो कुछ लाइने एक बन रही है जो कि आपके 25 से 33 वर्षों की आयो को इंडिकेट करें जो के परिशानी भरा है लगिन कुछ आपकी स्क्वाइड नुमा किरती बें डबलब कर यह बनती है तो आपको अथर्टी पोस्ट की प्राप्ती यह कड़ाएगी आपके 34 में वर्ष तर फिर कुछ गुरुवले का फोर्मेशन है धार्मी का आस्ता रहेगे लेकिन लेकिन वेट तो भ्यान गेन करेंगे यह तो इसके लिए आपको एक्सरसाइज करने के आपको शकता जीवन का लास्पेड में शानी की प्रदानता है शानी रेखा की जो कि आपकी लाइफ स्पैन को इंडिकेट कर रहा है जीवन में समूथ नेस रह सकती है कोई बड़ी बात नहीं है एक हलकी सी लाइन ओफ एजुकेशन डवलप कर रहे है तो क्या है न ऐसे लोगों बेशिक नॉलेज़ अच्छी रहती पैतिर संपतिक तरब से एक रेखा आने बड़ धूमी लवस्था में है शुरी लाइन भी है बड़ हलकी अलकी धूमी लवस्था में डवलपिंग स्टेज में है तो बहुत ज़ादा अपने एम के परती डेडिकेटेड तो नहीं दिखरा बस जीवन चल रहा है पैसे आरे बस वही वाली बात है लेकिन मैं चाहूंगा कि आप डेडिकेटेड हो तो शुरी लाइन डवलप करेगी शुरी बुद की पोर्शन में अच्छी देख रहा हूं यहां से आप देखो तो यह बिसिकली का इंडिकेट कर रही है आपकी जीवन में आपकी समझदारी को समझदारी रही के लिएकिन आप बात आती इंप्लिमेंट करने के बारे उसमें कमी है उसको आप दियान रखना उसको वो कियर करने का हो शकता है कुछ बुर्दे लाइन है कम्यूकेशन वाइस तो अच्छी होंगी आप यह वाली जो आपकी हर्ट लाइन थी ना यह देखो हर्ट लाइन तो यहां से ठीक चली लेकिन एकदम कर लेकर नीचे आ गई तो क्या निया विवारेखा तरब चली गई तो 44 में वर्स में सिंपल स करें आपको बहुत तकलीफ दे वह सकता आपको रूलाएं बहुत से चीज़े होती हैं क्योंकि हर्ट लाइन आपके दिल की शमता या दिल की प्राबलम को इंडिकेट करती है बैसिकली क्या दवाब होगा क्या आप भहूत खुशर होगी क्या आपकी बहुत स्ट्रौंग है दिल तो वो नहीं हो आप और ये एकदम चली के विवा के साइड तो उस समय केर करने के आवश्यक्ता फिर देखो कुछ इस्थितिया ऐसे बन रही है जीवन रिकार्ट लेने टैस्ट जो तो ये भी कहिना का emotional nature को इंडेकेट कर रही है हमेशा दिल से सोचोगी आप हमेशा फि उसको आप जरूर केर करना कि आप ऐसा गलती आपसे ना हो फिर देखो इन कहते ले पर चंदरमा की portion बहुत अच्छी है चंदर मंगल अच्छी तो पैसे की दिक्कत तो नहीं होनी है बागे रिखा अच्छी है शुड़ी शुक्र में परदानता है तो लगजरी life और हर एक क कुछ tension जाए आप उसको जेल रहे तो चंदरमा में strongest है तबी और चंदरमा जब strong है तो विदेश्य संबंद बनते है कही ना कही आप जिसके साथ रहोगी आप उसके जरूर लखी रहोगी उसके life में धन संपत्ती आएंगे और दूसरा सबसे बड़ी बात क्या होते हैं आसे अबी धोमे लवस्ता में लेकिन यह जैसे बनती है प्रफेक्ट होती है तो बहुत फाइदा करेगी यह तो यह प्रफर अब अभी एक्टिवेट नहीं होती है यह आपको बहुत फाइदा देगी चंदरमा बहुत परदान है तो व्यक्ति के जीवन में खाने पीने के सौकी प्रफेक्ट होंगे और सबसे बड़ी बात है कि बहुत ही अच्छे व्यक्ति होंगे और अगर लोगों से जुरावाकारी करें तो इनको सफलता मिलेके प्रफल चांस से हैं फिर देगो इनका इनके शुक्र है शुक्र तो बहुत बोल्ड अवस्ता में पड़िवाइक टें प्राब्लम आती इन लोगों को पता ही जलता इन लोग का फिर प्राब्लम शॉल्ब करने के लिए चीज़े आ जाती है फिर देगो इनके दिले पर मंगल की परधानता अच्छी है तो इनर्जी वाइस नो डाउट बहुत ही अच्छी और अगर यह चाहे तो कुछ भी कर सकत इन लोगों से लड़ने की सबसे बड़ी बात कहा है ना रोगों से लड़ने की एक छमता जोती है इन लोगों में खतर नाक होती है और जमीन जायदात बनाना चाहे तो बना सकते हैं और सबसे बड़ी बात मैं आपको बता रहा हूँ इन लोग को जल्दी कोई स्वास्त की स दिर्गाय को सेंसारा इनका 75 वेर प्लस होने के परबल चांस है फिर इनको स्टार्टिंग फेज में कुछ प्रोग्रस लाइं थी लेकिन कुछ दवाब भी था तक्रिवारिक मामले में परिवारिक टेंसरंस रही होंगी चुकि जुपिटर नेगेटिव वे में जाड़ी तो उसी मामले में परिशानी करेगी तो जब जुपिटर नेगेटिव वे में जाए तो परिशानी कही ना कई परिवारिक मामले में इसको हुई होगी इनको 22 में 21 साल के आयू में फिर उसके बाद इनकी एक और लगबग ये इंडिकेशन बनी थे तक्रिवन 27 में 22 में में जो क इनको दर्शा रही थी कि इस समय आपको कोई ना कोई बल परदान हुआगा जो आपको जीने के चमता को और बढ़ाया होगा आपकी माइंड मैचुर्टी लेवल आयोगी तक्रिवन 24 समय वरसे से इनके लाइफ पे अच्छी खासी प्रोग्रिस लाइन है जो कि continue basis पर चल र कुछ ट्रेंगल थे फेट लाइन पर जो कि आपके कास्मिक धनलाव किसी को इंडिकेट कर रही थी लेकिन बहुत प्रोपर अवस्ता में नहीं लेकिन हाँ जब आपको जुरूरत परता होगा आपकी family conditions वैसे नहीं होगी फिर भी आपके पास पैसे आ जाते होंगे फिर दे हमेशा अची होती है और ये फेट लाइन आगे बेक्स्टेंड करी तो जीवन का लास प्रेट तो मैं भागी करिगारी तो ठीक दिख रहा हूं एक रेखा यहां से भी चल रही है और अगर इस रेखा को ठीक से गौर करो ना ये शुक्रवले नहीं है ये रेखा ऐसे चल रह है जीवन का लास प्रेट आपके स्मूध भी तेगा चुकि प्रोगर्स लाइन और ये बनने वाली रेखा है और साथ-साथ इनकी जो जीवन रेखा में स्मूध रहे से कोई प्रोपर्टी के फिलार योग डवलप नहीं है अबी लेकिन बंगल में परधानता है तो आगे च डेडिकेशन में कमी आ सकती है किसी प्रकार की डेडिकेटर रहने की कोशिश करे तब ये और डवलप हो जाएगा फिर देखो तो इनकी अधिली पर एक शूरी लाइन हलकी यहां से भी डवलपिंग स्टेज में आ रही है तो ये अगर वी नुमा आकिरती प्रबल बनती और ये डवलप करती है तो ये आपको बहुत फाइदा देगी आपको जीबन में हर एक सुख सोविदा देगी मान समान परतिष्ठा सब देगी लेकिन फिला डवलपिंग स्टेज में बन नहीं नहीं मनी ट्रेंगल भी प्रॉपर अवस्था में डवलप कर रहा अगर ये डवल देगी डिए जिनसे ये अपने भविश्ची के लिए बचाती है क्योंकि धन्द बंडारो माई ट्रेंगल का फोर्मेशन महिलाओ कहते लिए पर हो चाहे सदेपैसे बचाते वही लोग नजर आती है तो ये था इनका पूरा हथेली का अनलसस अगर आपको हमारा ये वीडिय लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेर कर दे, सब्सक्राइब कर दे, अगर आप प्राशन नहीं मेरे से बढ़ा मच चलना चाहते हैं तो मारा वोट्स अपर में डिस्क्रिप्शन में मिल जागा लेकर आप समपर्द कर सकते हैं धन्यवाद